नमस्कार दोफ्तों वैस्टनभी और्गैनिक डेरी फार्म में आपका स्वाजत है आज हम आपको ले आये हैं यह देखिए पीछे दिखाओ वैस्टनभी और डेरी फार्म का डेरी फार्म जो मिरमान कारे ही हैं पर कम्प्लीट होने वाला है तो अब आप इधर देखिए इध दूरूत पाधन हो रहा है इसमें प्रोटीन अठारा परसेंट होता है और यह साइबर जो है हंडेड़ परसेंट होता है इसके अंदर आपको हम दिखाते है यह इधर आजाओ इसको दिखाते हैं हमने एक पेंड लगाए था उहां पर देखिए कितना पेंड हो चुका है यह देखी एक, दो, तीन, एक काटा है मने चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ, दस, इगारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, शोला, सत्रा, अठारा, उनी, डी, एकाई, बाई, तेई, चौबी, पठी, चौबी, पताई, अठाई, उनकी, तीस, तो मातर एक गुल्ली ऐसा लगाया था छोटा सा, ऐसा गुल्ली हमने लगाया था जमीन में, आज चौबीस से तीस, जो है गुल्ली हर पेड में निकल चुका है, तो एक ही गुल्ली से हम पूरा गायों का एक दिन का चारा बना सकते हैं, इसमें 18% प्र प्रांतिकारी बदलाव लाएगा सुपर नेपियर, तो आप देख सकते हैं, सुपर नेपियर का जो कमाल है, बहुत ही फेक्टिव है, यह हमारा विदेश का जो हॉलेंड का एक घास था, इंडिया में आया है, और इसका हम लोग बहुत अच्छा उत्पादन ले रहे हैं, फीर हम नया जो लगाएं इधर आना वेता दिखाने नया फुपं में पियर हम लगाया है, अट रहे हैं, हम लिए लगाया है, ऐसे लगता है बुल्ली काटके यह दरखेके इसमें से से देखिए ध्यान से इसके अंदर से बाहर निकल रहा है तो इस नपियर हमने लगाया है और अव्हसाय गचा हूइNow इसको अफ्ठीज को लगाया है इधर जितना भी एरिया एदा कठा अधा करीब 100 तो हम इसमें स्पर नेक activ लगाए तो दोस्तों यह देख सकते हैं हमारे पास बहुत अच्या इसका अंने त्यार कर लिया हैं अब आपको बात करेंगे एक और जगह है जहाँ तो आप देख सकते हैं वो जो है वीडियो को अभी हम थोड़ा दिर के लिए रोक यह देखिए सामने खेप में भी हमने लगवाया था इसमें बहुत अच्छी हो गया है और इसके साथ भी इन्होंने कुछ सरसो का पेड़ लगा दिया था जिससे सर्चो का उत्पादन भी हो गया तो गास केसा तरी तो भी अच्छा इसका प्रोडॉक्शन दिखाई लिए रहा है इसके अंदर जो पेंड है एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस, जारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, ठारा, उनीश, बीश, एकीस, बाइस, तेश, चोविश, पचीस, चबीश, सताइस, अठाइस, उन्तिस, तीश, एकीस, बतिस, बतिस, इसमें भी लमसम बतिस पेंड निकला है, जो पीछे जो वीडियो हमने दिखाया था, उसमें भी लमसम इतना ही, इसमें 18% प्रोटीन, इसमें 18% प्रोटीन और लमसम आपको बताते हैं कि 32-32% गुलुकोज, सुगर की मातरा है, और फाइबर 100% है, मतलब हम पूरा इसको घा घास के रुप में डाइरेक्ट खिला सकते हैं, गाये सुपाच्चे हैं, 100% सुपाच्चे है, गोबर पतला नहीं होगा, और गायों के लिए एकदम ये जो है, ख्रांतिकारी घास है, एक बार लगाने के बाद 6 साल तक चलता है, साल में कम से कम 4-5 बार काट सकते हैं, तो ब बहुत बड़ा बदलाव है, घास में, जो डेरी सेक्टर में, किसानों के लिए बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है, सुपाने पियर, थेंक्यू